हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-04 का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। आप जो ये क्वेश्चन पेपर देख रहे हो अपनी स्क्रीन पर, ये हमें The E Nub के स्टूडेंट ने हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर किया था। तो चलिए इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हैं डिटेल में। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। तो पहले क्वेश्चन में पूछा गया है, क्षेत्रीय राज्यों से साम्राज्यों के विस्तार तक प्रारंभिक राज्य संरचना की विवेचना कीजिए। आप इस क्वेश्चन में अगर आप टाइमलाइन को समझोगे तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जब प्रारंभिक राज्य की संरचना हुई, स्टार्टिंग में जब राज्य बन रहा था, स्ट्रक्चर जब उसका फाउंड हो रहा था, तो किस तरीके से जो क्षेत्रीय राज्य थे उनका विस्तार साम्राज्य तक हुआ, इसके बारे में पूछा जा रहा है। छोटे छोटे क्षेत्रीय राज्य बड़ा बनाया गया, उसको मिलाकर किस तरीके से हुआ, ये पूछा जा रहा है। सिंपल क्वेश्चन है और बहुत ईजी। टाइम क्या है तो प्रारंभिक राज्य संरचना का। तो जैसे कि अगर आप इंडियन हिस्ट्री को देखोगे तो प्रारंभिक राज्य संरचना का जो महत्वपूर्ण स्रोत मिलता है ना, और जिसको माना जाता है मौर्य साम्राज्य का माना जाता है। सम्राट मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम पीरियड के अंदर में ही जो छोटे छोटे रीजनल वहां पे जो क्षेत्रीय राज्य थे ना, उसको मिलाकर बड़ा साम्राज्य के तौर पे निर्माण किया गया। तो इसकी जानकारी के स्रोत क्या होते हैं भैया, जानकारी के स्रोत आपको जानना जरूरी है। तो यहाँ पे आपको पता चलता है बौद्ध धर्म से कि किस तरीके से बौद्ध के टाइम पर जो ग्रंथ थे उस टाइम उसके थ्रू हमें पता चलता है कि ये चीजें इस तरह से रही होंगी, ठीक है। साथ ही साथ आपको पता चलता है जैन धर्म के ग्रंथों से, ठीक है, जो जैन धर्म के ग्रंथ थे उससे हमें पता चलता है कि अच्छा इस समय इस तरह से रहा होगा। और अर्थशास्त्र नामक जो पुस्तक लिखी गई थी मौर्य साम्राज्य के अंतर्गत, उससे हमें पता चलता है। इंडिका नामक जो पुस्तक लिखी गई थी उससे हमें पता चलता है कि किस तरह से रही होंगी। साथ ही साथ कोई यात्रा वृत्तांत था तो उससे भी हमें पता चलेगा किस तरह से लिखी गई थी। और कोई सहकारी जो सरकारी जो उस समय की दस्तावेज रही होंगी उससे हमें इन सब चीजों के बारे में पता चलता है, ठीक है, समझ में आता है। तो ये जो उस समय का मौर्य टाइम पीरियड के अंदर में आप देखोगे तो जो छोटे छोटे क्षेत्रीय राज्य थे ना, उनको मिलाकर बड़ा साम्राज्य के तौर पर निर्माण किया गया। सबसे बड़ा एग्जाम्पल अगर देखा जाए तो सबसे बड़ा एग्जाम्पल के तौर पे आता है सोलह महाजनपद का आता है कि सोलह महाजनपद अलग अलग व्यवस्थाओं के अंतर्गत लीड किए जाते थे, बाद में उनको मिलाकर एक किया गया और उन सभी सोलह महाजनपदों का जो सबसे प्रमुख होता था उसको राजा को माना गया, ठीक है, राजा के द्वारा उसको लीड किया जाता था, मगध से लीड किया जाता था। उन सोलह महाजनपदों के अंदर में कुछ राजतंत्र थे, कुछ गणतंत्र थे। गणतंत्र क्या होता है? गण मतलब लोकतंत्र मतलब व्यवस्था, लोगों की व्यवस्था थी वहां पे, लोकतंत्र जैसी व्यवस्था। राजतंत्र मतलब क्या, एक व्यक्ति के अधीन पूरा साम्राज्य हो और उसके बाद जो उसका उत्तराधिकारी हो उसके घर का ही बनेगा, तो ये व्यवस्था चलाई जा रही थी। साथ ही साथ अगर देखोगे तो जो अर्थव्यवस्था था उसके अंदर में सप्तांग सिद्धांत की बात की गई। सप्तांग सिद्धांत मतलब क्या, राज्य को चलाने के लिए एक साम्राज्य के अंदर में सात प्रमुख अंग होने चाहिए, सप्तांग होना चाहिए, सात अंग होने चाहिए, इसके बारे में बात किया गया। सात अंग कौन कौन से होते हैं? तो भैया राजा होता है, मंत्री होता है, तो उस तरीके से सात अंग होते हैं, जो मैंने डिटेल में वीडियोस में ऑलरेडी बात कर रखा है। साथ ही साथ आप देखो कृषि क्षेत्रों के अंदर में विस्तार वहां पे देखने के लिए मिल जाता है। गंगा के जो कठोर मैदान थे वहां पर वहां पे कृषि की, की जाने लगती है। और कृषि ऐसे नहीं कि गंगा के कठोर मैदान में किया जाने लगा, वहां पे जो औजार उस समय में हुए ना, लोहे का औजार या फिर लोह उत्पादन ज्यादा होने लगा था, और औजारों की मदद से ना यहाँ पे औजारों में परिवर्तन हुआ, और औजारों के कारण से गंगा के कठोर क्षेत्रों के अंदर में भी कृषि का शुरुआत आपको देखने के लिए मिल जाता है। ठीक है, तो इस तरह से पूरा इस क्वेश्चन को आप डिफाइन कर सकते हो। प्रारंभिक राज्य संरचना किस प्रकार से रही, क्षेत्रीय राज्यों से साम्राज्य तक का। ठीक है, इजी चैप्टर है, इजी क्वेश्चन है, इजीली कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड, जहां पे पूछा जा रहा है प्रारंभिक मध्यकालीन भारत में आठवीं से बारहवीं शताब्दी तक राजनीतिक पद्धतियों की समालोचना कीजिए। अब देखो, अगर आप देखोगे तो यहाँ पे भी जो टाइम है, प्रारंभिक मध्यकालीन भारत की बात कर रहा है, मिडाइवल भारत की बात कर रहा है, तो अब किस तरीके से ना आठवीं से लेकर बारहवीं तक जो राजनीतिक पद्धतियां थी उसका विकास हुआ, किस तरह से चीजें रही। तो यहाँ पे जो राजा हुआ करते थे वंशानुगत, ठीक है, इसके बाद उसका बेटा, उसके बाद उसका बेटा, वंशानुगत रूप से आगे बढ़ रहे थे। राज्य वंशानुगत राजाओं के अधीन थी, ठीक है, और प्रॉपर एक संगठन व्यवस्था नहीं देखने के लिए मिलती है। ठीक है, अगर आप देखोगे तो प्रमुख जो राज्य उस समय थे तो यहाँ पे आपको मिलेगा पल्लव, पांड्यन, ये सब करके जो भी जितने थे ना दक्षिण भारत के, पल्लव हो गया, पांड्यन हो गया, पांड्यन हो गया, साथ साथ में आपको मिलेगा चोल, चेर, ठीक है, चोल और चेर जैसे यहाँ पे आपको राज्य यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं, पल्लव, पांड्यन, चोल, चेर, तो ये मिलेंगे आपको प्रारंभिक आठवीं से लेकर बारहवीं शताब्दी के बीच में। अब इनकी राजनीतिक पद्धतियां किस प्रकार की थी, तो चेर राज्य के अंदर में उत्तराधिकारी, ठीक है, उत्तराधिकारी मातृवृत्ति के आधार पर था। मातृवृत्ति मतलब क्या होता है, मातृवंशी मतलब क्या होता है कि मेरी माता के बाद अगर मान लो अभी जो मेरी रानी है वो मेरी माँ है, उनके बाद जो रानी बनेगा वो मेरी बहन बनेगी, उसके बाद उसकी बेटी बनेगी, उसके बाद उसकी बेटी बनेगी, मतलब ना महिलाओं के पास ही पावर ट्रांसफर होगा, ठीक है, ये एक होता था। ठीक है, पर यहाँ पे अगर आप देखोगे ना, यहाँ पे अगर आप देखोगे पितृवंशी के आधार पर या वंशानुगत आधार पर, वहां पे क्या होता है कि उनके वंश का बनेगा वंशानुगत आधार पर। पितृवंशी में क्या होता है कि पिता के बाद उसका बेटा और उस, उसके बेटे के बाद उसका बेटा, उसके बेटे के बाद उसका बेटा, इस तरीके से वो चलता है पूरा चैन। ठीक है, तो मातृवंशीयता चेर के अंदर में। बाकी अगर आप देखोगे पल्लव, पांड्यन और चोल के अंदर में, तो वहां पे पुत्र वंश, वंशानुगत या फिर वंशानुगत कह सकते हो या पितृवंशीय भी यहाँ पे बोल सकते हो। ठीक है, राजा सूर्यवंशी अथवा चंद्रवंशी होने का दावा करते थे, भैया हम चंद्रवंशी हैं, हम सूर्यवंशी हैं। ऐसे हम, मैं जो मैं भी vishwajeet singh, जैसे मैं भी चंद्रवंशी के अंदर में आता हूँ, ठीक है, क्योंकि भारत के अंदर में जो कास्ट सिस्टम है उसके अंदर में हर एक व्यक्ति का एक प्रॉपर एक सोर्स है कि ये यहाँ से जन्मा है, तो जो चंद्रवंशी थे उसके वहां से आ जाते हैं हम भी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं तो राजा सूर्यवंशी अथवा चंद्रवंशी होने का दावा करते थे। साथ ही साथ अगर आप देखोगे तो चेर राजाओं की जो राजा थे उसकी प्रकृति दूसरे राजाओं से भिन्न मानी जाती थी, थोड़ा अलग नेचर के थे। यहाँ पे के ए नीलकंठ करके जो इतिहासकार है उन्होंने बोला कि चोल साम्राज्य की जो धारणा थी वो अधिकारी तंत्र से मुक्त और केंद्रीकृत माना जाता था। यहाँ पे चोल के अंदर मैंने ऐसा नहीं कहा कि अधिकारी व्यवस्था है, सारा कुछ अधिकारियों के अंतर्गत चल रहा है, ब्यूरोक्रेट सिस्टम जैसा नहीं था। वहां पे जो प्रमुख था केंद्रीय नेतृत्व को माना जाता था और जो भी रूल रेगुलेशंस होता था वहीं से पास आउट होता था, वहीं से उसको चलाया जाता था चोल साम्राज्य के अंतर्गत। ठीक है, समझ में आता है। आगे हम बढ़े तो निरंकुश सत्ता का अभाव हमें देखने के लिए मिलता है, वहां पर प्रॉपर एक सत्ता का हमें देखने के लिए नहीं मिलता, निरंकुश सत्ता का अभाव हमें यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। सत्ता के अनेक केंद्र स्थानीय और विभिन्न स्तरों पर विस्तृत किए गए थे। जैसे आप देखोगे मौर्य साम्राज्य के अंदर में सोलह जनपद बनाए गए थे। सोलह जनपद बनाने का रीजन क्या था? देखो, एक साम्राज्य का तो निर्माण कर रहे हैं, सबसे बड़ा साम्राज्य बनेगा सबको मिलाकर, पर फिर भी सोलह जनपद का निर्माण क्यों किया गया? सोलह जनपद का निर्माण करने का रीजन ये था कि हर क्षेत्र के अंदर में प्रॉपर तरीके से साम्राज्य को रेगुलेट किया जा सके, उसको कंट्रोल किया जा सके। अब राजा इस जगह पे बैठा है, बाकी क्षेत्रों के अंदर में कैसे उसको कंट्रोल करोगे अपने क्षेत्र को? तो उसके लिए क्या किया गया कि अलग अलग ना क्षेत्रों के अंदर में डिवाइड कर दिया गया, सोलह जनपदों के अंदर में डिवाइड कर दिया गया। और ये सोलह जनपद जो थे ना वो यहाँ पे कार्य कर रहे थे राज्य को रेगुलेट करने का, ठीक है, राजा के आदेशों को मानने का, इस तरीके से यहाँ पे चलता है। ठीक है, समझ में आता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड, विजयनगर साम्राज्य की विस्तार से चर्चा कीजिए, बहमनी और दूसरे राज्य की विवेचना कीजिए। ठीक है, ये क्वेश्चन आपका बनकर आता है। देखो, अगर विजयनगर का क्वेश्चन आपको कहीं भी दिखता है ना किसी भी बुक के अंदर में, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के तौर पे उसको आप ट्रीट कर सकते हो। विजयनगर के क्वेश्चन आते हैं अक्सर एग्जाम के अंदर में। अगर मैं बोलूँ विजयनगर वाले टॉपिक के अंदर में, तो इसकी स्थापना दो भाइयों ने करी थी, हरिहर और बुक्का। कई बार आपने पढ़ा होगा, इजी क्वेश्चन है। हरिहर और बुक्का के द्वारा विजयनगर की स्थापना हुई। कब हुई थी भैया? तो तेरह सौ छत्तीस में। साथ ही साथ आप देखोगे उत्तर दिशा में ये कृष्णा नदी के किनारे बसा हुआ था, दक्षिण में कावेरी नदी के बीच में, मतलब कृष्णा और कावेरी नदी के बीच में विजयनगर साम्राज्य स्थित था। राजाओं ने टोटल देखा जाए तो तीन सौ दस सालों तक विजयनगर के अंदर में राज किया। ठीक है, यहाँ पे इन्होंने अपना विस्तार भी अच्छे से किया है। अगर आप देखोगे तो पंद्रह सौ तेईस में, ठीक है, पंद्रह सौ तेईस के अंदर में, पंद्रह सौ तेईस में और पंद्रह सौ बयालीस में, पंद्रह सौ तेईस से लेकर पंद्रह सौ बयालीस के बीच में और पंद्रह सौ तैंतालीस से लेकर पंद्रह सौ पैंसठ के बीच में ये कई सारी जगहों पे अपना विस्तार करते हुए देखने के लिए मिलते हैं। इस जो टाइम पीरियड है ना, पंद्रह सौ तेईस, पंद्रह सौ बयालीस, पंद्रह सौ तैंतालीस, पंद्रह सौ पैंसठ, इन सब टाइम पीरियड के बीच में कहीं ना कहीं वो युद्ध में रहे, जिसके कारण से उन्होंने अपना विस्तार किया। विजयनगर की अगर आप राजधानी देखोगे तो विजयनगर को ही माना जाता है, विजयनगर की राजधानी विजयनगर ही है। ठीक है, तुंगभद्रा नदी के किनारे ये पूरी तरह से स्थित है विजयनगर। साथ ही साथ अगर बहमनी राज्य को लेकर चलोगे तो यहाँ पे शक्ति, प्रभुसत्ता और मुख्य आधार पर यहाँ पे माना जाता है। बहमनी का जो मेन चीज था ना, शक्ति और प्रभुसत्ता माना गया।
बहमनी राज्य की जो उत्पत्ति था दिल्ली सल्तनत के अमीरों के विद्रोह के परिणाम स्वरूप माना जाता है, ठीक है। कुलीन वर्गों ने शासन यहाँ पे किया था और यहाँ पे सत्ता प्राप्त करने के लिए प्रेरित प्रक्रिया मतलब प्रेरित किया था कुलीन वर्गों के द्वारा, ठीक है। तो इस तरीके से ये चीजें यहाँ पे आप डिफाइन कर सकते हो। विजयनगर के बारे में तो बहुत कुछ पढ़ रखा है ऑलरेडी कि किस तरह का वहाँ पे साम्राज्य था, किस तरह की कृषि व्यवस्था थी, आर्थिक व्यवस्था किस प्रकार की थी, ये भी आप यहाँ पे बता सकते हो, ठीक है। समझ में आता है। क्वेश्चन नंबर फोर अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे अठारहवीं सदी में औपनिवेशिक शक्तियों के निर्माण में डच, पुर्तगालियों और फ्रांसीसियों की प्रमुख भूमिका के बारे में पूछा जाता है कि किस तरीके से डच और पुर्तगाली और फ्रांसीसी की भूमिका रही। तो अगर आप देखोगे एक एक करके हम बात करते हैं डच के बारे में, अगर मैं बात करूं अठारहवीं शताब्दी के अंदर में डच जो थे औपनिवेशिक शक्तियों का निर्माण हो जाता है, वहां पे स्टार्ट होता है। डच का पूरा नाम देखोगे तो Dutch United East India Company करके रखा जाता है, ठीक है। और साथ ही साथ अगर यह प्रमुख आर्थिक और राजनीतिक शक्ति के रूप में स्थापित किया जाता है इनको, कि प्रमुख तौर पे आर्थिक और राजनीतिक शक्ति के तौर पे चलेंगे, जो कंपनी का नाम था Dutch United East India Company. साथ ही साथ अब यहाँ पे नीचे देखोगे तो छह सौ सोलह सौ दो में सोलह सौ दो में डच सरकार के द्वारा इंडिया के अंदर में व्यापार करने का लाइसेंस दिया जाता है कि आप इंडिया के अंदर में व्यापार कर सकते हो। पच्चीस सालों के लिए ऑलमोस्ट लीज पे दिया जाता है कि पच्चीस सालों तक का आपके पास परमिट है, आप जाकर वहां पे इंडिया में व्यापार कर सकते हो। सत्रह सौ अस्सी से लेकर सत्रह सौ चौरासी के बीच में एंग्लो युद्ध हुआ था, ठीक है, जिसके परिणाम स्वरूप क्या हुआ था, डच औपनिवेशिक का पतन माना जाता है। एंग्लो युद्ध हुआ था, एंग्लो वॉर, एंग्लो वॉर के कारण से ही डच का पतन होता है। अगर आप पुर्तगालियों की बात करो तो पुर्तगालियों का भी यहाँ पे देखोगे तो वास्को डी गामा का नाम आपको माइंड में आएगा। सत्रह मई उन्नीस सौ चौदह सौ अंठानवे में वास्को डी गामा भारत आते हैं, ठीक है। किस लिए आते हैं भैया, तो भारत आते हैं मसालों की खोज में फोर्टीन नाइनटी एट, हाँ, तो सत्रह सौ अंठानवे में वास्को डी गामा भारत आते हैं, मसालों की खोज में आते हैं, भारत का रास्ता खोजते हैं। वही व्यक्ति था जो भारत तक पहुंचाता है बाकी लोगों को भी, ठीक है। उसके बाद बाद में देखोगे तो वास्का डी वास्को डी गामा की जो कंपनी थी पुर्तगाली, ठीक है, ये यहाँ पर आती है और इसके बाद यहाँ पर व्यापार करना शुरू करती है, व्यापार के लिए पर्पज से आती है, समुद्री रास्तों पे कब्जा करती है, समुद्री जो व्यापार था भारत का उस पर अधिपत अपना कायम करती है। साथ ही साथ पंद्रह सौ इकहत्तर के अंदर में नौसैनिक फाउंडेशन भी यहाँ पे रखती है, नौसैनिक चौकियों का निर्माण करती है, जिससे वो किस तरीके से समुद्र के अंदर में रेगुलेट कर सकती है, समुद्र के अंदर में अपना आधिपत्य जमा सकती है, इसका रास्ता खुल जाता है। फ्रांसीसियों की अगर हम बात करें तो फ्रांसीसी कंपनी सन सत्रह सौ इक्कीस के अंदर में आती है भारत के अंदर में और मालाबार तट पर रुकती है। सत्रह सौ इकतीस के अंदर में यमन और पंद्रह सत्रह सौ अंठावन में कारगाइल प्राप्त करती है, वहां के जो युद्ध हो रहे थे उसके अंदर में विजय प्राप्त करती है। पंडुचेरी फ्रांसीसियों का मुख्य कार्यालय के तौर पर स्थापित किया जाता है। सत्रह सौ से लेकर सत्रह सौ सात तक के बीच में जो फोर्ट फोर्ट लुइस की स्थापना की जाती है, ठीक है। फोर्ट लुइस आप अगर पंडुचेरी जाओगे तो आपको वहां पे देखने के लिए मिल जाएगा। फोर्ट लुइस की स्थापना की जाती है।
पंडुचेरी उसके फ्रांसीसियों के द्वारा में। और 1741 तक में ये पूरी तरह से ना बड़ा बंदरगाह शहर के तौर पे फोर्ट लुइस को स्थापित कर दिया जाता है। और इसकी जो आबादी थी एक लाख बीस हजार के करीब में इसकी आबादी वह उस समय के टाइम पर रहती है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को यहाँ पे तीनों जो थे ना उसको डिफाइन कर सकते हो, किस तरह की क्या शक्ति आती है तीनों के अंदर में क्या मतभेद रहा। यहाँ तो मैंने सिर्फ थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दिया आपको समझाने के लिए, बट आपको यहाँ पे डिटेल में आपको बताना है। थोड़ा सा और मैं अगर चीज़ें बताऊँ आपको तो नॉर्मली देखो MHI-04 की तैयारी कर रहे हो या किसी और सब्जेक्ट की भी तैयारी कर रहे हो ना, तो The E Nub के ऊपर में जाना है, वहाँ पे आपको ऑलमोस्ट सभी सब्जेक्ट की वीडियोस मिल जाएंगी MA History के अंदर में। 500 से ज़्यादा वीडियोस डाली गई हैं MA History के रिगार्डिंग में, आप उन वीडियोस को देख सकते हो। अगर मैं कुछ वीडियो आपको सजेस्ट करूँ जिससे आपके अच्छे नंबर बन सकते हैं तो लास्ट 5 ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियो जरूर देखें, ठीक है, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल रहेगा। साथ ही साथ आप वहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो देखें, लास्ट 5 ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियोस देखें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर की वीडियोस देखें, ठीक है, पर्टिकुलर जो क्वेश्चन पेपर मैंने सॉल्व करवा रखा है उसकी वीडियोस देखें, ठीक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक की वीडियोस देखें कि क्या है भैया इंपॉर्टेंट टॉपिक, उसकी वीडियोस देखें। कुछ अगर ये वीडियोस देख लोगे ना, नॉर्मल एक दिन का भी टाइम है, आज आज का, आज दो दिन का टाइम है आपके पास में, ठीक है, तो भी आपका बहुत अच्छे से एग्जाम जाएगा, नो वन कैन स्टॉप, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे ऑल द बेस्ट आप सभी को बोलूंगा और अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, यहाँ पे हम बात करते हैं ब्रिटिश उपनिवेशवाद के निर्माण में देसी रियासतों की प्रमुख भूमिका। अब देखो ब्रिटिश उपनिवेशवाद का निर्माण कैसे हुआ, देसी रियासतों की क्या भूमिका रही, इसके बारे में बात किया जाता है। अब देखो जो उस समय का जो भारत की स्थिति देखोगे ना, तो भारत टोटल बटा हुआ था, कई हिस्सों में बटा हुआ था। कई सारे बुक्स में बोला था कि 521 राजवाड़े थे उस टाइम पर, ठीक है, but normally on the behalf of अगर मैं बोलूँ उन्नीस सौ सैंतालीस के आंकड़ों के आधार पर तो पाँच सौ छियासठ, पाँच सौ छियासठ, पाँच सौ पैंसठ, पाँच सौ पैंसठ राजवाड़ों का नाम लिया जाता है कि भारत 565 टुकड़ों में बटा हुआ था जब उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा देश आजाद हुआ। इसके अंदर में टोटल जो 21 रियासतें थी, ठीक है, 565 के अंदर में टोटल 21 रियासतें जो अपने हिसाब से रेगुलेट करती थी। अब अगर हम देखा जाए 19वीं शताब्दी के मध्य क्या हुआ, जो ब्रिटिश सरकार थी ना, उन्होंने छोटे-छोटे रियासतों से ना संधि करना स्टार्ट किया, ठीक है, कि आ जाओ हमसे संधि कर लो। तो यहाँ पे क्या हुआ, छोटे-छोटे रियासतों के साथ में संधि होना शुरू हुआ। संधि के अंदर में क्या होता था कि कुछ रूल रेगुलेशन दिया जाता था कि आप अपने राज्य के अंदर में अपने हिसाब से उसको चला सकते हो, अपने लिए नियम कानून जो भी है व्यवस्था वो बना सकते हो, ठीक है, आप उसको चला सकते हो। प्रशासन आपका होगा, आंतरिक प्रशासन व्यवस्था आपका होगा, पर जो विदेशी जो संबंध है ना, विदेशी जो रिलेशन होगा, विदेशी राजनीतिक होगा, वो हम करेंगे, ठीक है। आप इस गोले के अंदर में क्या किसको मारना पीटना है, क्या कैसे करना है, कैसे रेगुलेट करना है, वो आप अपना संभालो। गोले के बाहर का मतलब आपको नहीं होगा, वो हम देख लेंगे। अगर आपके ऊपर कोई हमला होगा तो वो मैं निपट लूंगा। इस तरह से कुछ रूल रेगुलेशन के साथ में ईस्ट इंडिया कंपनी ने यहाँ पे संधि करना स्टार्ट किया।
उत्तराधिकारी का प्रस्ताव भी था। तो बहुत सारे ऐसे राजा हुआ राजा हुआ करते थे जिनका कोई बच्चा होने वाला नहीं है आगे भविष्य के लिए। बच्चा होने का मतलब क्या है कि अगर राजा के बाद कौन राजा बनेगा तो उसका बच्चा बनेगा, ठीक है। तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने उसके ऊपर में एक नियम बनाया, ब्रिटिश सरकार ने एक नियम बनाया जिसे उत्तराधिकारी कानून के तौर पे जाना जाता है, जिसमें अगर किसी राजा का बच्चा नहीं है, उत्तराधिकारी नहीं है उस राज्य का, तो सारा जो संपत्ति है ना वो ऑटोमेटिक ईस्ट इंडिया कंपनी के पास में चला जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से किया गया। तो उत्तराधिकारी मतलब आप बच्चे को गोद नहीं ले सकते, बच्चे को गोद लेने पर रोक लगाया गया था राजाओं के द्वारा, ठीक है। तो इस तरह से चीजें की जा रही थी, समझ में आता है। तो यहाँ पे आप बता सकते हो कि किस तरह से पूरा ये जो रियासतों के अंदर में प्रमुख तौर पर क्या चीजें थी देसी रियासतों के अंदर में, किस तरह से उपनिवेशवाद का निर्माण करने में उन्होंने रोल निभाया, ये आप यहाँ पे बता सकते हो। ईजी है, आराम से कर सकते हो। चलिए अगले बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर सिक्स, जहाँ पे हम बात करते हैं प्रायद्वीपीय भारत में प्रशासनिक एवं संस्थागत संरचनाओं की समीक्षा कीजिए। अब प्रायद्वीपीय अगर भारत की बात करोगे तो प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में ना, जैसे ये जो पूरा क्षेत्र आता है ना, ये वाला वी शेप के अंदर में आपको दक्षिण भारत का शेप दिख जाता है, जिसमें आप लिखोगे आंध्र प्रदेश के बारे में बता सकते हो, तेलंगाना के बारे में बात कर सकते हो, कर्नाटका के बारे में बात कर सकते हो, ठीक है, केरल के बारे में बात कर सकते हो, और तमिलनाडु के बारे में बात कर सकते हो, पुडुचेरी के बारे में बात कर सकते हो, पुडुचेरी और लक्षद्वीप के बारे में। ये जो है ना इतने एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये सात स्टेट्स को मिलाकर यहाँ पे प्रायद्वीपीय भारत बनता है, ठीक है। तो कभी भी अगर आपके क्वेश्चन में ना प्रायद्वीपीय वर्ड आ रहा है ना, तो आप इन सात स्टेट के बारे में बताओगे कि आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटका, केरल, तमिलनाडु, पुडुचेरी और लक्षद्वीप के बारे में, ठीक है। अब इन काल के अंतर्गत क्या हुआ, किस तरीके से प्रशासनिक और संस्थागत संरचनाओं का निर्माण हो रहा था, उसको बताना है आपको। तो यहाँ पे नॉर्मली अगर टाइम पीरियड देखोगे तो संगम युग के तौर पर उसको जाना जाता है, पल्लव पांड्य सॉरी संगम युग के तौर पे इसको जाना जाता है। पल्लव, पांड्यन और चोल साम्राज्य इस समय निर्माण हुए। किस तरीके से इनकी व्यवस्था, जो दक्कन प्रशासनिक व्यवस्था के तौर पे जानी जाती है, किस तरह से इनकी व्यवस्था चल रही थी, ठीक है, वहां पे प्रशासन को कैसे नियंत्रित किया जा रहा था और संस्थागत संरचनाओं का निर्माण कैसे किया गया, ये आपको बताना है, ठीक है। पल्लव, पांड्यन और चोल के बारे में बताना है। ये ऑलरेडी मैंने चैप्टर्स करवा रखे हैं, टॉपिक्स करवा रखे हैं, तो वहां पे भी देखोगे ना तो वो आपके लिए बेटर रहेगा, जिससे आपको समझ में आएगा। और अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, मुगल साम्राज्य के पतन के पश्चात 18वीं शताब्दी के उत्तराधिकारी राज्यों की आपसी संघर्ष की समालोचना कीजिए। अब देखो, एक ऐसा टाइम पीरियड आया, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की बात कर रहा हूँ। अठारह सौ सत्तावन के बाद क्या हुआ कि मुगल जो साम्राज्य था ना वो बिल्कुल पतन के कगार पे आ गया। क्योंकि सबसे बड़ा एक रीजन क्या था ना कि मुगल साम्राज्य ने कभी भी ना, मतलब कौन उसके बाद राजा बनेगा, चलो वो तो ठीक है, राजा तो जो मर्जी बने, बट राजा को जो भी बनाना वो शक्तिशाली नहीं रहा, ठीक है, वो शक्तिशाली नहीं रहा, वो सही से रेगुलेट नहीं कर सका अपने राज्य को, जिसके कारण से ना मुगल पतन की ओर बढ़ते चले गए। मुगल पतन की ओर बढ़े तो मुगल का जो साम्राज्य फैला हुआ था पूरे भारत के अंदर में, उन्होंने अपने आप को, सभी लोगों ने अपने आप को स्वतंत्र करना बेटर समझा और अपना स्वतंत्रता अनाउंस करने लगे। ठीक है, अब स्वतंत्रता अनाउंस करने का मतलब पता क्या था कि जो भी राज्य थे, चाहे छोटे बड़े, उन्होंने सबने अपना एक तरह से स्वतंत्रता अनाउंस किया कि भैया मैं तो स्वतंत्र हूँ, मुगल राज्य के अंदर में नहीं हूँ। जिसमें प्रमुख नाम आता है बंगाल का, अवध का, ठीक है, हैदराबाद का, ये तीन नाम आपको प्रमुख तौर पे देखते हैं। तो यहाँ पे आप जब बात करोगे ना कि मुगल साम्राज्य के पतन के पश्चात अठारहवीं शताब्दी में उत्तराधिकारी राज्य कौन से थे, तो इनके बारे में जिक्र होता है कि अवध किस तरह से था, बंगाल किस तरह से था, हैदराबाद किस तरह से था, निजाम का जो स्टेट था किस तरह से रहा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते क्वेश्चन नंबर एट, जहां पे हम बात करते हैं औपनिवेशिक सरकार के शिक्षा एवं समाज के बारे में सुधार एवं हस्तक्षेप की विवेचना कीजिए। अब देखो, उपनिवेशिक सरकार के द्वारा अगर आप देखोगे, जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी हमारे भारत के ऊपर में राज करी, ब्रिटिश सरकार हमारे भारत के ऊपर में राज करी, 200 सालों तक हमें गुलाम बना के रखा, तो ऐसा नहीं था कि सब कुछ हमसे लूट ही रही थी, कर रही थी, वो चलो वो चीज़ें अपनी जगह है, पर उपनिवेशिक सरकार के द्वारा शिक्षाओं के अंदर में बहुत सुधार किया गया, समाज के अंदर में सुधार किया गया, कई सारी नीतियां ऐसी लाई गई जो शायद उस समय की सरकारें रहती है कुछ और रहता तो नहीं आता। अगर ब्रिटिश सरकार नहीं आता तो शायद ना आप बाहर, मतलब जो देश के अंदर में 200 कुछ देश है ना, शायद अगर ब्रिटिश सरकार भारत को गुलाम नहीं बनाती, ठीक है, तो शायद वो 200 देशों की बजाय ना भारत कम से कम ना मतलब 500 कुछ देशों में बटा होता। चांसेस थे, आपस में हम लड़ मर जाते, पर दूसरों के कारण से हम एक हुए, ये भी आपको रियलिटी समझना चाहिए। ठीक है, एक भारत बन ही नहीं पाता कभी भी, मुझे नहीं लगता ऐसा, क्योंकि जो पाँच सौ पैंसठ राजवाड़े में बटा हुआ था, ये ब्रिटिश सरकार और उस समय के जो हमारे तत्कालीन जो लौह पुरुष थे, ठीक है, भारत सरकार के जो गृह मंत्री, उनके द्वारा में ये चीज़ें की गई। अदरवाइज ना हम पाँच सौ पैंसठ टुकड़ों में बटे होते हैं, no one can joint us. ठीक है, इस तरीके से आप बोल सकते हो ये चीज़ें रहेंगी। पर अंग्रेजी सरकार की अगर हम देखें ना शिक्षा में, तो अंग्रेजी शिक्षा को लागू किया गया, ठीक है, समाज सुधार के लिए कई सारे नियम कानून को लागू किया गया। अंग्रेजी शिक्षा लाने का एक मोटिव ये भी था कि वो कम पैसे में ना यहीं पर लोगों को सिखाकर अपने पास नौकरी के लिए रख सकें। एक लॉजिक के साथ आप चलो कि अगर ब्रिटिश सरकार एक व्यक्ति को, अगर उनको जरूरत है किसी एम्प्लॉय की, और वो ब्रिटेन से लेकर आती है जो इंग्लिश बोल सके, तो उसको ज़्यादा खर्चा देना पड़ेगा। ज़्यादा खर्चा देने के लिए जैसे एमएनसी आती है, एमएनसी आती है, एमएनसी यार अमेरिका की कंपनी है, वो इंडिया में आकर अपनी कंपनी को स्थापित कर रही है, इंडिया में स्थापित कर रही है, इंडिया लोगों को हायर कर रही है। अरे तेरी कंपनी है, तू अगर मान लो सर्विस दे रहे हो तो अगर वहीं से देगा तो वहां ज्यादा बेटर है ना कि इंडिया में जाके सर्विस देगा। यहाँ पे आने का सबसे बड़ा रीजन क्या है कि यहाँ पे लेबर जो है ना बहुत सस्ती है। ठीक है, अगर कोई व्यक्ति अमेरिका में किसी कंपनी में काम कर रहा है तो वो इतने पैसे में नहीं करेगा ना, अमेरिका भैया उसके लिए तो ज़्यादा पैसा चाहिए। ठीक है, या मान लो अमेरिका से इंडिया में मान लो उन्होंने खोल ली कंपनी और अमेरिका से लोग हायर करके ला रहे हैं, तो उसका तो जितने कंपनी का बजट है उतना में तो वो बंदा आएगा। ठीक है, अमेरिका से कोई ऐसी थोड़ी ना उठ के आ जाएगा। अगर हम भारत से कहीं और जा रहे हैं, ठीक है, टाटा में काम मिला, महिंद्रा में काम मिला, और हम भारत से महिंद्रा काम करने के लिए जा रहे हैं, अमेरिका यूरोप कहीं भी जा रहे हैं, तो हम उसके हिसाब से पैसे ज़्यादा चार्ज करेंगे ना।
तो सेम चीज़ यहाँ पे देखा जाता है कॉन्सेप्ट। और उन्होंने क्या किया कि अगर मान लो अमेरिका में उन्होंने अपनी कंपनी खोला, अब भारत से बंदे लेके जाएंगे तो, तो उसको नुकसान होने वाला है। तो उन्होंने क्या किया कि कुछ लोगों को ले गए जो वहाँ पे हिंदी उनको सिखा दे और सिखाने के साथ साथ में उसी व्यक्ति को वहाँ पे हायर कर ले कि चल तू ठीक है मेरे यहाँ पे काम कर, जिससे उनका पैसा बच सके। तो ये भी चीज़ें थी, बहुत सारी यहाँ पे कॉन्सेप्ट है जो अलग अलग धारणाओं के साथ में आपको देखने के लिए मिलता है। तो ये वाला क्वेश्चन पेपर यहीं पे खत्म होता है। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर में, और अगले वीडियो के अंदर में हम बात करेंगे MHI-04 का, जिसका क्वेश्चन पेपर और आ रखा है मेरे पास में। अगर आपके मन में कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो, कोई कंफ्यूजन हो तो आप यहाँ पे रेज कर सकते हो, मैं आंसर दे दूंगा आपके क्वेश्चंस का। और साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, अपने दोस्तों तक पहुंचाएं। और हमारी वीडियो अगर वैल्यूबल लगती है तो लिंक को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना है, वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना है। ये यहाँ आज की क्लास यहीं पे खत्म होती है, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर में। Bye bye, take care, all the best.